अजोनी बात करेंगी प्राइस क्या हाल फञाव में दो चरच Copa का विषय वणा हुआ है उस बार इस परिशर को जानने से तेनले अपको इज चानना बोगर जाता है कि आखिर ये प्राइस कैप आइ ईपाद का एक निश्चत मुई ताय करना होता यानि किसी चीज वर्स्तू का आप एक स्पेसिफिक प्राइज रखीजे और बार में यादि उस स्पेसिफिक प्राइज से उपर नीचे कोई दाम दिया जाता है तो आपको उसमें बहुत सारी डेगुलेशन और प्रतिबग्दू के सामना करना पर सकता है लेकिन इस बाल पर करने पर जहाजों पर हमिशा फिली प्रतिबंद लगता था वहीं अब इसे के वर 90 दिन का कर दिया गया है भारत पर भी रोसी देर पर क्यापिंग का लबाव बना जा रहा है लेकिन भारत की पेट्लूरियम मंत्री हजीब सेंकूरी ने तहा है कि जब प्राइस क्याप होग का पोई भी ओर्डर नहीं दे आए चीन में पोवेट नाइटी कि प्रकॉप को रोगने चाहिए लागों किये गए ब्रतबंदन से अन्यतारमों से कच्छे थे की मांग और कीमते प्रंभावत हो रहें थी कच्छे तेल की कीमतें यूद्ध के दोनार अपने उच्छतम सर से काफी नीचे वहीं जदी हम बात करें रश्या यूक्रेंग के बॉल के विरसे कितने ही हमें संखर्ष थे में पड़ें रूसी उपमंत्री अप्रधानमंत्री अलदेंस नौवाक में मुई सीमा नाव में से कुछ पहले टेनिविजन पर कुछ बाते करी थी अपना स्टेटम को खाथा कि हम केवल उन देशों को तेल और तेल उत्पाद बीचेंगे जो बाजाय के शर्तों पर हमारे साथ का करेंगे भले ही हमें कुछ हद तक उत्पादन कम करना पड़े इधार रूस की से लाफ नए पश्चिवी प्रतिबग्भों के असर पुलेगता अन श्चुत् को नहीं बंदा इन देशों में रोस भी शामिल है करना वें कोबेक और अन्य संबंद दिंशों के पेट्रूलियम मंत्रियों की रमवार को हुई बैठत में ये फैसला किया गया था ये फैसला ऐसे वकपर किया दिया है नहीं रखेगा जब सोवार में भूस्ट देल पर मु देशों की तरफ से नाय गया प्राइस टाप बाजार सद्धांपों का फुलंगन करता है इससे विश्व के ऊचा बाजार पर घंभीर संकत आसबता है यूक्रेन अयुद के बाद से ही भारत रोस से बड़ी मात्रम दीट खरीद रहा है भारत को रोस से तेल की खरीदारी प पर प्राइस काप नगा जाता है तो उसे भारत भी प्रभावत को कास और जिब प्रभावत होगा तो हम से प्रभावत होंगे तो आगे देखने हारी बात है किस तरीके से इस टोरी मोंट रड़ी है ऐसे अबरों की राप दने वह एगा वो की मुश्क के साथ